आज मैं आपको इस सेशन में मौर्य साम्राज्य के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बताऊंगी। मौर्य साम्राज्य के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य का शासनकाल 323 से दो ईस्वी पूर्व तक माना जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म 340 ईस्वी पूर्व में हुआ था। चंद्रगुप्त मौर्य के बचपन के बारे में किसी का भी कोई एक मत नहीं है। इतिहास के अनुसार उनके पिता का नाम राजा नंदा और माता का नाम मुरा था। चंद्रगुप्त के पिता नंदों की सेना में एक अधिकारी थे, जो किसी कारणवश नंदों द्वारा मार दिए गए थे। उनके पिता की मौत उनके जन्म लेने से पहले ही हो गई थी। जब चंद्रगुप्त 10 वर्ष के थे तो उनकी मां मुरा का भी देहांत हो गया और तब से उनकी परवरिश चाणक्य ने की थी। ब्राह्मण साहित्य में चंद्रगुप्त मौर्य को शूद्र बताया गया है। बौद्ध एवं जैन ग्रंथों में क्षत्रिय तथा विशाखदत्त द्वारा रचित पुस्तक मुद्रा राक्षस में विरसल बताया गया है। विरसल का अर्थ होता है निम्न कुल का व्यक्ति। 305 ईस्वी पूर्व में चंद्रगुप्त ने तत्कालीन यूनानी शासक सेल्यूकस निकेटर को पराजित किया था। दोनों के बीच संधि हो जाने के पश्चात सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त से 500 हाथी लेकर बदले में हेरात, कंधार तथा काबुल के क्षेत्रों के कुछ भाग दिए थे। इसके बाद दोनों देशों के बीच वैवाहिक संबंध स्थापित हुआ। सेल्यूकस ने अपनी पुत्री का विवाह चंद्रगुप्त से कर उपयुक्त चारों प्रांत दहेज के रूप में दिए तथा मेगास्थनीज को अपने राजदूत के रूप में चंद्रगुप्त के दरबार में भेजा। चंद्रगुप्त और सेल्यूकस के इस युद्ध का वर्णन एम्पियान्स ने किया है। चंद्रगुप्त के तीन विवाह हुए थे। उनकी प्रथम पत्नी का नाम दुर्धरा था। दुर्धरा से बिंदुसार का जन्म हुआ। दूसरी पत्नी कार्नेलिया हेलेना या हेलेन, जो सेल्यूकस की पुत्री थी। हेलेना से जस्टिस नामक पुत्र हुआ। तीसरी पत्नी का नाम चंद्रनंदिनी था। चाणक्य और पोरस की सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य मगध के सिंहासन पर बैठे और चंद्रगुप्त ने यूनानियों के अधिकार से पंजाब को मुक्त करा लिया। चंद्रगुप्त मौर्य ने नंदी वंशीय शासक धनानंद को पराजित कर 25 वर्ष की अल्प आयु में मगध के सिंहासन की बागडोर संभाली थी। चंद्रगुप्त का नाम प्राचीनतम अभिलेख साक्ष्य रुद्रदमन का जूनागढ़ अभिलेख में मिलता है। चंद्रगुप्त से पूर्व मगध पर क्रूर धनानंद का शासन था, जो बिंबिसार और अजातशत्रु का वंशज था। चंद्रगुप्त और धनानंद का युद्ध। चाणक्य के शिष्य चंद्रगुप्त मौर्य का 331 ईस्वी पूर्व में धनानंद से जो युद्ध हुआ था, उसने देश का इतिहास बदल कर रख दिया। प्राचीन भारत के 18 जनपदों में से एक था महाजनपद मगध। मगध का राजा था धनानंद। इस युद्ध में चंद्रगुप्त ने उसके शासन को उखाड़ फेंका और मौर्य वंश की स्थापना की।
चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य उत्तर पश्चिम में ईरान से लेकर पूर्व में बंगाल तक तथा उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में उत्तरी कर्नाटक तक फैला हुआ था। जैन लेखों के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के अंत में मगध में बारह वर्ष तक भीषण अकाल पड़ा था। चंद्रगुप्त मौर्य अपने जीवन के अंतिम चरण में पुत्र के पक्ष में सिंहासन को छोड़कर चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन मुनि भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ले ली और श्रवणबेलगोला, जो कि अभी मैसूर में है, वहां जाकर दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व में लगातार सात दिनों की उपासना के बाद अपने प्राण त्याग दिए। इस सेशन में बस इतना ही। अगले सेशन में मैं आप लोगों को चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र बिंबिसार के बारे में बताऊंगी। अगर आपको मेरा सेशन अच्छा लगा तो मेरे चैनल Historical Story को सब्सक्राइब करें।